नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं विधान परिषद के सभापति Abdesh Narayan Singh, और इनसे मेरा सवाल है कि सर क्या कुछ कल प्रोग्राम है पच्चीस नवंबर नवंबर को जो मुख्यमंत्री उद्घाटन करने वाले हैं?
पच्चीस नवंबर को साढ़े ग्यारह बजे नेशनल ई विधान का यहाँ पर उद्घाटन होगा, कार्य आरंभ होगा और ये हिंदुस्तान का पहला राज्य होगा कि अपर हाउस में हिंदुस्तान के बिहार विधान परिषद में नेशनल ई विधान का कार्य शुरू हो रहा है। दूसरे जगह एक आध जगह हुआ है अभी, लेकिन नेशनल ई विधान के अंतर्गत ये पहला ही हाउस है जहाँ पर शुरू है और बिहार पहला राज्य है जहाँ ये शुरू हो रहा है।
ये इसका क्या कुछ मुख्य उद्देश्य है?
मुख्य उद्देश्य है कि सारा काम जैसे क्वेश्चन का लेना, उसका जवाब आना, सब सब डिजिटल हो जाएगा और सब यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर समूचा जितने लोग हैं, मंत्री हैं या यहाँ माननीय सदस्य लोग हैं, सबके सीट के सामने एक टेबलेट लगा हुआ है और उस पर सारा चीज़ आएगा, सब लोग देख सकेंगे। इससे क्या होगा कि क्वेश्चन आवर जो क्वेश्चन आता है वो अधिक से अधिक क्वेश्चन का जवाब यहाँ पर आएगा,
और जो ऑफलाइन के माध्यम से पहले भेजा करते थे, जो आता था ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों,
वो भी जाएगा, आप ऑफलाइन के माध्यम से भेजा जाएगा। चूँकि बहुत जगह भेजना होता है तो कोई किसी तरह से कभी कुछ खराबी हो गया तो काम तो बंद होगा नहीं, तो चा, चालू रहेगा वो।
वो उसका टाइमिंग क्या रहेगा, कितने से कितने?
नहीं, टाइमिंग तो यहाँ पर तो अब ई विधान से ही अंदर में होगा, लेकिन कोई कागज़ कहीं पर पहुँचाना है कुछ है तो उसको तो तभी तक जब तक कि हम लोग परफेक्शन ना आ जाए तब तक कुछ उसको चालू।
अच्छा, शीतकालीन शुरू होने वाला है और विधान परिषद में टैब लगाया गया है, जो अब जो भी इसमें बैठेंगे वो लोग टैब का इस्तेमाल करेंगे। किस योजना के तहत उसका उसको बनाया गया है और उसका सिस्टम कैसे काम करेगा?
ये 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 है नेशनल ई विधान का मतलब है कि नेशनल योजना है, वो पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्ट्री के द्वारा ये किया गया है। इसमें सिक्सटी परसेंट इसका पैसा आता है केंद्र से आता है और फोर्टी परसेंट पैसा यहाँ मिलता है बिहार से, बिहार सरकार देती है। तो दोनों के संयोग से इसको इसकी शुरुआत हो रही है। और ये संयोग की बात है कि हम लोग का पहले हो रहा है, सबसे पहले ये हाउस में प्रथम होने का और बिहार को ये प्रथम होने का ये सौभाग्य प्राप्त हो रहा है, गौरव प्राप्त हो रहा है।
यानी यानी कि जो सत्र चलता था उसमें काफ़ी इससे आसानी होगी।
हाँ, बाकी सिर्फ सब जो भी है, प्रश्न है, ध्यानाकर्षण है, निवेदन है, सब वो अब इसके माध्यम से आएगा तो उसमें अधिक से अधिक काम हो सकेगा।
शीतकालीन भी शुरू होने वाला है, क्या कुछ
शीतकालीन तो उनतीस तारीख से शुरू होगा।
क्या कुछ तैयारी है सर? और इस बार विपक्ष जो है वो शराबबंदी को लेकर के शराब सवाल उठाएंगे तो हंगामा जो होगा उसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, यहाँ पर हंगामा कभी होता नहीं है, उच्च सदन है, यहाँ के लोग मने हंगामा मने हंगामा नहीं करते हैं, बात समझते हैं। और अभी तक जो चला है हाउस बड़ा पीसफुल चला है, आगे भी पीसफुल चलेगा। यहाँ कुछ ज़्यादा लोग रहते हैं, ये प्रबुद्ध लोग हैं।
तैयारी पूरी हो गई है।
हाँ, तैयारी पूरी है।
तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कर रहे थे विधान परिषद के सभापति Abdesh Narayan Singh. इस खबर में बस इतना ही, देखते रहिए News4Nation. धन्यवाद।